दोस्तों, आज हम आपको Mukesh जी की आवाज़ में एक अनरिलीज गीत के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। वो भी एक सुपर डुपर हिट फिल्म में उनका वो जो गीत है वो नहीं लिया गया था। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप लोगों का प्यार ऐसे ही मिलता रहेगा तो आगे भी और भी हम बढ़िया से बढ़िया आपको वीडियो देते रहेंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं वीडियो। आज का जो वीडियो है, Mukesh जी की आवाज़ में बहुत से ऐसे गीत हैं कि वो फिल्मों में नहीं लिए गए थे, अनरिलीज गीत ही रह गए थे दोस्तों। तो वैसे कई और भी सिंगर्स हैं, उनके बारे में भी हमने आपको वीडियो में जानकारी पहले दे चुके हैं। रफ़ी साहब के भी कुछ गीत हैं, लता जी के, आशा जी के, किशोर कुमार साहब के भी हैं। दरअसल फिल्म बनने से पहले गीत ही रिकॉर्ड होते हैं, तो कई बार होता है कि सिचुएशन नहीं बनती गीत की और फिल्म की लंबाई भी बढ़ जाती है, तो उसके लिए फिर गीत को वो स्थान नहीं मिलता। लेकिन ये एक, ये भी कह लीजिए कि एक नाइंसाफ़ी हो जाती है उस कलाकार के लिए, उस सिंगर के लिए जिसने इतने बढ़िया तरीके से गीत गाया है और उस गीत को फिल्म में नहीं लिया गया था। उसी के बारे में ये जानकारी है दोस्तों, Mukesh जी के गाए हुए इस गीत के बारे में। फिल्म सन उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में दोस्तों फिल्म आई थी Andaz. सुपर डुपर अपने ज़माने की फिल्म थी ये। महबूब खान साहब ने ये फिल्म प्रोड्यूस की थी और डायरेक्ट भी उन्होंने उन्होंने महबूब खान साहब ने ही की थे दोस्तों। फिल्म में जो मुख्य कलाकार थे Nargis थी, Raj Kapoor थे और Dilip Kumar साहब ने फिल्म में अहम भूमिका निभाई थी दोस्तों। फिल्म को S. Ali Raza साहब ने फिल्म को लिखा था दोस्तों। स्क्रीन प्ले भी उन्हीं के S. Ali Raza साहब का ही था दोस्तों। तो फिल्म में जो संगीत दिया था वो नौशाद साहब ने दिया था। Majrooh Sultanpuri साहब ने कुछ लगभग गीत लिखे थे, प्रेम धवन साहब ने भी गीत उसमें लिखे थे दोस्तों। तो उसमें कुल फिल्म में जब बात करें तो 10 गीत थे Andaz फिल्म में। अपने ज़माने की सुपर डुपर हिट फिल्म थी Andaz, खूब चली थी फिल्म। तो 10 गीत थे उसमें। Mukesh जी की आवाज़ में गीत थे, लता जी की आवाज़ में गीत थे और रफ़ी साहब की आवाज़ में भी एक गीत था दोस्तों। Jhoom Jhoom Ke Nacho Aaj, प्रेम धवन साहब का Mukesh जी की आवाज़ में ये सोलो गीत था। Koi Mere Dil Mein, ये भी खूबसूरत Majrooh Sultanpuri साहब का गीत था और लता जी ने इस गीत को गाया था दोस्तों।
बात वही हो रही है कि इस फिल्म में Mukesh जी का एक गीत नहीं रखा गया। बेसिकली दो गीत ऐसे Mukesh जी ने गाए थे जो फिल्म में नहीं रखे गए थे। एक गीत के बारे में हम पहले भी आपको इसकी जानकारी दे चुके हैं, Hum Aaj Kahin Dil Kho Baithe, क्या बात है, सदाबहार गीत Mukesh जी की आवाज़ में, कमाल का गीत है। मेरी लाडली, Majrooh Sultanpuri साहब का लिखा हुआ ये गीत है। लता जी ने इस फिल्म को, इस गीत को दोस्तों गाया था। तू कहे अगर, Mukesh जी के एक बार फिर इसमें मतलब कमाल कर दिया था फिल्म में। तो आज हम जिस गाने के बारे में बात कर करने जा रहे हैं, the Sunaaun Kya Main song जो गीत था उसके बारे में है दोस्तों। गीत बेहतरीन गीत था दोस्तों, फिल्म में नहीं लिया गया था दोस्तों वो गीत, Majrooh Sultanpuri साहब का ही वो गीत था वो। तो बात वहीं आ जाती है कि इतने मेहनत से, इतनी शिद्दत से कलाकार ने गीत गाया और फिल्म में उसको गीत को जगह नहीं मिली दोस्तों। आप ऐसे ही और भी हम आपको इस तरह से वीडियोस में जानकारी आने वाले समय में देते रहेंगे दोस्तों। आपको यदि हमारा चैनल अच्छा लगा है, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।